हेलो लर्नर्स, आज का हमारा क्वेश्चन है find the HCF of 391, 425 and 527 by long division method. हमें यहाँ HCF निकालना है 391, 425 और 527 का। HCF निकालने के पहले हमें ये देखना है कि इन तीनों में से सबसे छोटा नंबर कौन सा है, वो है 391। तो हम 391 को यहाँ लिख लेंगे और 391 से हम एक नंबर डिवाइड करेंगे। हम ले लेते हैं 425 जो सेकंड नंबर दिया हुआ है हमें। तो हम क्या कर रहे हैं, अपने लॉन्ग डिवीजन मेथड में 425 को डिवाइड कर रहे हैं 391 से। अभी क्वोशेंट आएगा 1, 391 इंटू वन इज 391। अगर हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा रिमाइंडर आएगा 34। अब 34 एक नॉन जीरो रिमाइंडर है, इसीलिए हमारा ये डिवीजन का प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा। अब हम क्या करेंगे, 34 से हम डिवाइड करेंगे 391 को। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे 391 और फिर से डिवीजन का प्रोसेस शुरू कर देंगे। यहाँ पे आएगा 1, क्वोशेंट 34 इंटू वन इज 34। यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करने से हमें मिलेगा 5। ये 1 नीचे आ जाएगा तो हमारा नया नंबर बन गया 51। 34 में अगर हम क्वोशेंट लेंगे 1, 34 into one is 34। 51 minus 34 remainder is 17। ये फिर से एक नॉन जीरो रिमाइंडर आया है, इसीलिए हमारा डिवीजन का प्रोसेस फिर से हम आगे कंटिन्यू करेंगे और 17 से हम डिवाइड करेंगे इस 34 को। तो हमने यहाँ पे 34 लिखा, 17 इंटू टू इज 34। हमारा रिमाइंडर कितना आया, 0। तो हमारा 0 रिमाइंडर आ चुका है। यहाँ पे हम अपने डिवीजन के प्रोसेस को स्टॉप कर देंगे और हमें कौन से नंबर को कंसिडर करना है, इस नंबर को 17। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये 17 लेंगे और लेंगे थर्ड नंबर विच इज 527। तो हम यहाँ पे लिखेंगे 17 और 527, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, 527 को 17 से डिवाइड कर रहे हैं। 17 इंटू थ्री इज 51। यहाँ पे रिमाइंडर आएगा 1, ये 7 नीचे आ जाएगा, नया नंबर बन गया हमारा 17। 17 इंटू वन इज 17।
सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें कितना मिलेगा रिमाइंडर? ज़ीरो। तो यहाँ पर भी हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आ चुका है, इसीलिए हमने अपने डिवीजन का प्रोसेस यहीं तक रखना होगा हमें। और हमारा जो HCF होगा ऑफ these three numbers 391, 425 और 527, इन तीन numbers का HCF होगा हमारा ये 17। तो हमारा आंसर स्टेटमेंट हो गया the HCF of 391, 425 and 527 is 17। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल maths ट्यूब लर्निंग को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Bye.